मुझे नमस्कार दर्शुकों मैं हूँ प्रद्नया आप मुझे देख रहे MNS News लाइप पर खबरों की और रुख करने से पहले मैं आपको बता दू कि हम वही खबरे आपको दिखाते हैं जो आपको जानना जरूरी है क्योंकि सच जरूरी है अब शोदों से आहाद युवक ने वृद्द्य की हत्या नापकूर के कुई थाना के अंतरगत सालाई गोधनी शेत्र में हुई वृद्द्य की हत्या के मामले में स्थानिया अपराज शाका ने जाज के बाद 19 वर्शे युवक को गिरपतर किया है वृद्द्य का नाम चिन्बा धुन्बा जी पार से 75 वर्शे बिती 19 जुलाई को चिन्बा जी का शव जंगल में पड़ा हुआ मिला था इसकी जाज का जिन्मा स्थानिया शाका LCB को सोपा गया था वृद्द्य जिन्बा पशु चलाने का काम करता था इस टोली में कोई और भी चरवाय थे सभी चरवाय की लाटों की जाज करने पर 19 वर्शी आरोपी वैबव चंदरशेकर बराते की लाटी में फून लगा पाया गया पुश्ताष में वैबव ने हत्या की बात कबूल करते हुए बताया की बुजूर्ग उसे हमेशा अपशप्त बोला करता था जिसमें वह बहुत आहत होत जाता था हत्या के पहले भी रुद्धा ने उसे अपशप्त बोले जिससे गुसे में आकर वैबव ने लाटियों से पीट कर और पत्तर से कुचल कर उसकी हत्या कर दी MNS News Live की खबरे देखने के लिए आज ही Play Store से MNS Indie आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद